साथियों, आपका कोई कैफ़े है या कोई आप सीएससी सेंटर चलाते हैं, आपके पास कोई छोटी दुकान है जिसके अंदर आपको काम करना पड़ता है आधार कार्ड से संबंधित, या आपको काम करना पड़ता है कोई फॉर्म वगैरह फिल करते हैं, जैसे हमने ई कार्ड बनाना है, ई श्रमिक कार्ड बनाना है, कृषि किसान कार्ड बनाना है, इस प्रकार से जहाँ पे ज़रूरत पड़ती है बायोमेट्रिक्स की। तो बायोमेट्रिक्स और फिंगरप्रिंट सॉल्यूशन के लिए बहुत सारे डिवाइस उपलब्ध हैं, जैसे कि हमारे पास यहाँ पे है, मिंत्रा की है, रियलटेक की है। इसको अपने PC में इंस्टॉल किस प्रकार करना है, कहाँ से इसके ड्राइवर डाउनलोड करने हैं, कैसे डाउनलोड करेंगे, कैसे इंस्टॉल करेंगे, ये सारा जानेंगे इस वीडियो में। तो इसमें अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है Manoj kumar और आप देख रहे हैं अपना टेक्निकल चैनल computer guruji. तो चलिए सीख लेते हैं। सबसे पहले इसको डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पे वेबसाइट पे आ जाएंगे, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे आप विंडोज़ के लिए इंस्टॉल कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे डाउनलोड करना पड़ेगा विंडोज़ सपोर्ट टूल्स, ठीक है, इसको आप डाउनलोड कर लें। सर्टिफाइड आरडी सर्विस की भी ज़रूरत पड़ सकती है, तो आप यहाँ से विंडोज़ सर्टिफाइड आरडी सर्विस को भी डाउनलोड कर लें। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही ये रार फाइल आपके पास यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी। देखो मैंने दोनों डाउनलोड कर लिए। यहाँ पे डाउनलोड करने के बाद आप इन फाइलों को एक्सट्रैक्ट कर लें। देखो दोनों रार फाइल थी और दोनों को मैंने यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर लिया। एक्सट्रैक्ट करने के लिए उस फाइल के ऊपर सीधा राइट क्लिक करके आप करें एक्सट्रैक्ट फाइल, और जहाँ भी एक्सट्रैक्ट करना है वहाँ पे आप पाथ चुन सकते हैं, या फिर बाय डिफ़ॉल्ट जहाँ पे ये बैकअप पड़ा है यहीं पे ये दोनों एक्सट्रैक्ट हो जाएंगी। ओके करते ही मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि मैंने दोनों को एक्सट्रैक्ट किया हुआ है। अब हमने इंस्टॉल करना है स्पोर्ट्स को, ठीक है। यहाँ पे हम इसको फोल्डर को ओपन करेंगे और ये सेटअप फाइल हमने रन कर देनी है। इसके ऊपर जैसे हम डबल क्लिक यूज़ करेंगे तो ये सेटअप रन हो जाएगा। यहाँ से हम करेंगे इसको नेक्स्ट, यहाँ से एवरीवन को सेलेक्ट रखेंगे और नेक्स्ट कर देंगे। फिर से हम नेक्स्ट करेंगे और ये फाइल इंस्टॉल होने लग जाएगी। कंफर्म के लिए आपसे ये यस या नो पूछेगा, यहाँ पे इसको यस कर दें तो ये फाइल आपकी इंस्टॉल हो जाएगी। ज़्यादा बड़ा सॉफ्टवेयर नहीं है, जल्दी से इंस्टॉल हो जाती है, राइट। जैसे इंस्टॉल होती है इसको तो हम कर देंगे क्लोज़ यहाँ से, ठीक है। क्लोज़ करने के बाद ये डिवाइस इंस्टॉलर है, इसको हमने नेक्स्ट करना है। आपके पास ये ऑटोमेटिक ओपन होगा डिवाइस इंस्टॉलर का, नेक्स्ट कर देंगे और इंस्टॉल कर देंगे, ठीक है। अभी से मैंने डिवाइस को इसमें कनेक्ट नहीं किया है, सिर्फ मैं सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर रहा हूँ इसका, ठीक है। इंस्टॉलर ये कंप्लीट हो चुका है, ये रेडी फॉर यूज़, इसको फिनिश कर देंगे। फिर उसके बाद दूसरा है, इसको भी हमने नेक्स्ट कर देना है और इसको भी इंस्टॉल कर लेना है। ये भी रेडी हो चुका है, इसको भी फिनिश कर देंगे। अब देखिए डेस्कटॉप पे इसका आइकन बन गया होगा, यहाँ पे नीचे देखो, यहाँ पे ये एक्सेस का आइकन बन गया, ठीक है। अब साथ साथ हम इसकी आरडी सर्विस भी इंस्टॉल कर लेते हैं। वापस आएंगे और आरडी सर्विसेज के अंदर जाएंगे और इसको भी हम यहाँ से सेटअप को नहीं चलाना है, यहाँ से आरडी सर्विसेज को चलाना है आपने, ठीक है, जहाँ पे लिखा हुआ है लास्ट में विंडोज़ इंस्टॉलर। हम यहाँ पे इसको रन करेंगे डबल क्लिक से। इसको भी सेम टू सेम वैसे उसी प्रकार नेक्स्ट करेंगे, एवरीवन के लिए सिलेक्ट रखेंगे और नेक्स्ट कर देंगे, फिर से नेक्स्ट करेंगे और फिर नेक्स्ट करेंगे। यूजर अकाउंट कंट्रोल को फिर से हम यस करेंगे और इसको इंस्टॉल होने देंगे। ये इंस्टॉल हो चुका है, इसको क्लोज कर देते हैं। अब आपके ड्राइवर इंस्टॉल हो चुके हैं, अब आप अपनी डिवाइस को इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट मैं अपनी डिवाइस को कनेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने इस डिवाइस को इसमें कनेक्ट कर दिया यूएसबी के थ्रू, और जैसे ही कनेक्ट किया है तो आप देख रहे हैं डेस्कटॉप के ऊपर ये इंस्टॉलेशन का नोटिफिकेशन आ रहा है। इसको मैं ओपन करके दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए इंस्टॉलेशन इसकी डिवाइस की चल रही है, एफ एम दो सौ बीस को अभी सर्चिंग कर रहा है डिवाइस को, और अभी ये यूज़ के लिए रेडी हो जाएगी। देखिए दिखा रहा है अभी यहाँ पे रेडी टू यूज़, यानी कि अब आप इस डिवाइस को यूज़ कर सकते हैं। यदि आपके पास एकदम से मैसेज नहीं आता है, आपकी डिवाइस कनेक्ट नहीं हो पाती, तो आप अपने सिस्टम को एक बार रिस्टार्ट कर लें, उसके बाद ये ऑटोमेटिक रीड कर लेगा। ठीक है, आप कहीं भी आप इससे काम कर सकते हैं। आपके पास कोई सी एस सी सेंटर है या आप आधार कार्ड वगैरह डाउनलोड करना चाहते हैं या ई श्रमिक कार्ड बना रहे हैं, उसमें ओ टी पी नहीं पहुंच पा रहे हैं, तो आप फिंगरप्रिंट का यूज़ कर सकते हैं। अब ये डिवाइस प्रॉपरली काम करेगी। आपको जहाँ भी फिंगरप्रिंट किस तरह की ज़रूरत पड़ती है, आप उसमें अब इस डिवाइस के ज़रिए काम कर सकते हैं अपने सिस्टम के ऊपर। आशा है साथियों वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। हमें कमेंट्स में बताएं, हमारे वीडियोज़ को अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें, और यदि नए हैं हमारे चैनल पे तो हमें सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।